दोस्तो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल और वीज येप एक्सपर्ट दोस्तो आज मैं आपको बताऊँगा अडोग प्रीमियर 2021 के न्यू फीचर्स के बारे में कि क्या-क्या उसमें न्यू फीचर्स आये हैं तो दोस्तो आईए देखते हैं दोस्तो ये अडोग प्रीमियर सीसी 2021 है जो की अभी न्यू लॉँच हुआ है अप्रेल 2021 में इसके जो नए फीचर आये है न्यू फीचर जो हैं अप्रेल 2021 में दोस्तो आप ये देख सकते हैं ये वर्जन आपका है 15.1 इसकी परफोर्मेंस बह लिमेंटरी पर्जेंट इंप्रूब थम्नेल्स आप अपने थम्नेल्स भी बना सकते हो इसके अंदर सी डिटेल और न्यू फ्यूचर संब्री तो यह आप देख सकते हैं डाइनेमिक प्रव्यूव इसमें लॉंच किया गया है दोस्तो यह इसमें पुछ दाले गए हैं यह आप देख सकते हैं जो की एक फिल्टर का ही रूप है यह वाले इफेक्ट के तौर पर जो आपको फिफेक्ट में मिलेंगे यह इसमें जो पर आप footage यूज कर सकते हो चाहे वो DSLR camera हो या iPhone हो या another कोई भी smartphone हो उसकी आप easily editing कर सकते हैं इसी के उपर ही आप footage को trim भी कर सकते हैं यह देखी है trim का option आपके उसमें दिया गया है और add animation add video clip आप कर सकते हैं इसके अंदर जो की की framing पहले थोड़ा सा जो ना दिक्कत होती थी लेकिन आप इसमें आप easily कर सकते हैं इसको manage your audio editing sound effect इसमें कुछ चीजे ऐसी आई हैं कि sound effect के अंदर और भी आप improvement कर सकते हैं दोस्तों और आपके footage जो आपको footage की need होती है stock library से उसका भी आप इसमें यूज कर सकते हो आप इसकी stock library में जाकर कुछ footage निकाल सकते हो दोस्तों एना add hollywood visual effect जो की इसमें नए आए हुए हैं अभी add किये लोगों ने अड़ोग साइड ने तो वो भी आप इसमें ले सकते हो और उनका भी यूज कर सकते हो कुछ templates इसमें नए आए हैं दोस्तों जिन templates का भी आप यूज कर सकते हो और इसको कैसे बाय करें या कैसे खरीदें इसका monthly जो चार्जी से आप यहां से 1670 रुपे पे कर सकते हैं जो आप monthly इसको यूज कर सकते हैं creative cloud के अगर सारे app आप लेते हैं तो 4230 रुपे monthly inclusive tax के साथ में आपको देना पड़ेगा यानि कि GST के साथ में दोस्तों आपने देखा Adobe Premiere CC 2021 के new feature के बारे में आगे मैं आपको पता हुआ कि Adobe Premiere में basic editing कैसे की जाती है दोस्तों तो फिर मिलेंगे एक नए chapter के साथ में so please keep watching my tutorial on the YouTube channel